नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योति prakriti ke close चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, Monsoon/rainy season में सभी पौधे बहुत ही हेल्दी और स्वस्थ रहते हैं। तो मानसून में हम लोग कई तरह के बल्ब वाले पौधे का इंजॉय ले सकते हैं, उन्हें लगा सकते हैं या नर्सरी से लाकर अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में फुल इंफॉर्मेशन होने वाली है, कैसी सॉइल लेनी है हमें, किस तरह से बल्ब को सही तरीके से लगाना है और इस सीज़न में कौन-कौन से बल्ब हम लोग अच्छे से लगा सकते हैं। तो चलिए वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले नंबर पर आप जो ये पौधा देख रहे हैं फूलों वाली, ये बल्ब से लगता है यानी राइजोम के थ्रू लगता है। इसे बर्ड ऑफ पैराडाइज या हेलिकोनिया भी कहा जाता है। बहुत ही तरह के इसके स्पेसीज होते हैं, कई प्रजातियों में ये पाए जाते हैं। तो हमारे यहाँ की नर्सरी में ये इस वक्त मिल रही है, तो मैंने भी नर्सरी से लाकर अपने गार्डन के लिए ऐड करने की सोची है। तो ये देखिए, ये मुझे तीस रुपये में मिला है। तो ये हेलिकोनिया का बर्ड ऑफ पैराडाइज येलो या ऑरेंज कह सकते हैं कलर का है। तो ये देखिए, यही इसका राइजोम है, अदरक के जैसा ये होता है। तो एक राइजोम भी आप कहीं से लाएंगे या इस तरह से राइजोम में लगे हुए पौध के साथ लाएंगे, काफ़ी महंगा भी नहीं मिलता है। तो ये इस तरह से एक के बाद एक मल्टीप्लाई होते चले जाते हैं। तो बस एक बार लाने भर की देरी है। किसी भी बल्बस प्लांट को हम लोग लगाते हैं तो वो सालों साल हमारा साथ निभाता है और मुफ्त में कई तरह के हम लोग बल्ब के पौधे ऐड करते हैं तो मुफ्त में वो मल्टीप्लाई होते रहते हैं। तो इस तरह से आप बर्ड ऑफ पैराडाइज या हेलिकोनिया ज़रूर ऐड करें। नेक्स्ट दोस्तों, बहुत ही अद्भुत फूलों वाला पौधा जिसे फुटबॉल लिली कहा जाता है, ये उसका बल्ब है और इसके फूल की शेप बहुत ही अद्भुत होती है। तो ये उसका बल्ब है और ये उसी बल्ब से निकला हुआ पौधा है। तो इसकी फोलिएज भी काफ़ी खूबसूरत होती है। विंटर इसका डॉर्मेंट का पीरियड होता है और लेट समर से लेट मानसून तक इसके ब्लूम कभी भी देखने को मिलते हैं। तो इस वक्त आपको बने बनाए पौध नर्सरी में या उसके बल्ब लाकर ऐड करेंगे तो इस तरह से फूल खिलते हैं। काफ़ी खूबसूरत फुटबॉल के शेप में ये होता है, इसीलिए इसका नाम फुटबॉल लिली पड़ा है। नेक्स्ट दोस्तों, डे लिली का बल्ब आप लोग देख रहे हैं। हालांकि ये बल्ब मेरा उतना हेल्दी नहीं था और ये जर्मिनेट भी नहीं हुआ, लेकिन आप लोग देख लीजिए कि इस तरह से डे लिली का बल्ब होता है। ये एक दिन खिलता है और स्टॉक में इसके कई सारे कलियां लगे हुए होते हैं और एक एक करके सारी कलियां खिलती हैं। बहुत ही सुंदर होता है ये फूल और कई तरह के कलर्स में अवेलेबल होते हैं।
इसका एक पौधा आप या एक बल्ब इसके लाकर लगाएंगे, हेल्दी बल्ब, तो कई सारे मल्टीप्लाई होंगे। सीड से भी ये लग जाते हैं ईज़िली, हालांकि हर बार सीड पॉट नहीं बनता है पौधे में। तो इस तरह से आप डे लिली का बल्ब लगाएं और कई सारे कलर में अवेलेबल होता है। तो मैंने भी इसको लगाई थी, हालांकि ये जर्मिनेट नहीं हुआ, लेकिन मेरे पास डे लिली का पौधा बहुत ही हेल्दी मुझे मिल गया मेरी यूट्यूबर फ्रेंड झूमा से, जिनके चैनल का नाम है गार्डन नॉलेज हब। तो ये उन्हीं से मुझे मिला है। मैंने उनसे कुछ दिनों पहले मुलाकात की थी, तो उसकी वीडियो भी मेरे चैनल में है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन और आई बटन में दे दूँगी। नेक्स्ट दोस्तों, ये क्राइनम लिली है, बहुत ही हेल्दी इसके बल्ब होते हैं, बड़े-बड़े साइज़ के इसके बल्ब होते हैं। और ये देखिए कितना खूबसूरत मानसून के समय इसके फूल खिलते हैं। इसके फूलों में बहुत ही भीनी भीनी सी खुशबू होती है। इसे मिल्क एंड वाइन फ्लावर भी कहते हैं इसके कलर्स के कारण। बहुत ही खूबसूरत स्टॉक में निकलकर छः से आठ स्टॉक में फ्लावर्स लगते हैं। नीचे से एक स्टॉक निकलता है, उसी स्टॉक में ये फ्लावर लटकते रहते हैं। जहाँ भी ये रहता है वहाँ पॉलिनेटर्स बहुत आते हैं। इसकी खुशबू से हम लोग सहसा ही खींचे चले आते हैं। गार्डन में जैसे ही आप इंटर करिएगा इसकी खुशबू से मदहोश हो जाइएगा। एक बल्ब लाने भर की देरी है, ढेर सारा मल्टीप्लाई होते जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, ये rain lily का बल्ब आप लोग देख रहे हैं। जैसे ही बारिश की बूंदें इस पर पड़ती हैं और ये खिल उठता है, इसीलिए इसका नाम rain lily है। इसके बल्ब छोटे-छोटे आकार के होते हैं और ढेरों ढेरों मल्टीप्लाई होते हैं। ऐसा होता है कि मेरे पॉट को इसने फाड़ दिया, इतना ज़्यादा ये मल्टीप्लाई हुआ। इसके कई सारे कलर्स अवेलेबल है नर्सरी में और कई सारी वैरायटीज़ इसके अवेलेबल है। हाइब्रिड, देसी, सिंगल पेटल, मल्टी पेटल में अवेलेबल है। rain lily की कई वैरायटीज़ में सीड पॉट भी बनते हैं, खास करके येलो वाले rain lily में तो बहुत ही सीड पॉट बनते हैं। तो rain lily मानसून में ज़रूर लगाएं, ये आपके गार्डन को बहुत ही खूबसूरती प्रदान करेगा। नेक्स्ट दोस्तों, इस समय आप वाटर लिली को भी अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं और लोटस को भी ऐड कर सकते हैं। वाटर लिली के जो राइजोम या आप ट्यूब बोल सकते हैं वो आप लाकर ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं या लोकल नर्सरी में मिले तो परचेस कर सकते हैं। ये एक देखिए वाटर लिली का पॉन्ड है, काफ़ी खूबसूरत और ये इस समय मानसून में बहुत ही अच्छे से ब्लूम होता है। कई लोग वाटर लिली और लोटस में कंफ्यूज हो जाते हैं और ये ब्लू कलर का वाटर लिली है तो इसे लोग नील कमल भी समझ उठते हैं। काफ़ी खूबसूरती के साथ ये आपके गार्डन में ब्लूम होगी। नेक्स्ट दोस्तों, ये राइजोम के थ्रू या बल्ब भी कह सकते हैं होने वाला ये बहुत ही फोलिएज खूबसूरत पर्पल सैमरॉक का प्लांट देख रहे हैं। इसके जो फ्लावर्स लगते हैं वो भी काफ़ी खूबसूरत होता है। तो एक राइजोम से ये कई सारे बन जाते हैं। हालांकि ऑनलाइन इसके राइजोम मिलते हैं, नर्सरी में इसके पौध मतलब मिलते हैं, यानी कि राइजोम नहीं मिलता है, इसके बने बनाए पौध मिलते हैं।
तो इस तरह से मैं आप लोगों को दिखाने के लिए अपने पौधे को निकाली हूँ। देखिए इस तरह से इसके राइजोम होते हैं, इन्हीं राइजोम से स्टॉक के थ्रू इसमें ये फोलिएज लगता है और फ्लावर भी लगता है। तो एक राइजोम आप लगा देंगे, कई सारे मल्टीप्लाई हो जाते हैं। ऑनलाइन इसकी राइजोम अवेलेबल होते हैं। इसे ऑक्सालिस ट्रायंगुलरिस भी कहा जाता है क्योंकि इसके कई सारे वैरायटीज़ अवेलेबल होते हैं नर्सरीज़ में। तो इसके राइजोम विंटर में इसकी पत्तियाँ कई बार डॉर्मेंट होकर ये सूख जाती है, अंदर अंदर इसके राइजोम बने हुए होते हैं और फिर जैसे ही स्प्रिंग सीज़न आता है और ये खुद ही ग्रो हो जाता है। तो इस तरह से आप इसको ऐड करें, काफ़ी खूबसूरत है। इसके फोलेज बहुत ही नाजुक, इसे पर्पल सैमरॉक भी कहते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगता है ये मुझे। राइजोम से लगाने के बाद देखिए इसकी ग्रोथ कितनी अच्छे से हुई है, पूरा पॉट भर लिया है और उस टाइम एक ही तरफ था, इसीलिए मैं उसको लगा दी हूँ निकाल कर। और इसके फ्लावर्स भी काफ़ी खूबसूरत होते हैं। तो नेक्स्ट दोस्तों, अब जो आप लोग देख रहे हैं ये caledium का बल्ब दिखा रही हूँ आप लोगों को। इसे मैंने अपने गार्डन से निकाल कर लाई है। तो ये बहुत ही हेल्दी और बड़ी सी बल्ब है। ये देसी वाला वैरायटी है, ग्रीन कलर का foliage होता है, रेड एंड वाइट कलर के डॉट होते हैं, काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो ये देखिए इसके रूट्स किस तरह से हेल्दी डेवलप हो रहे हैं। इसी caledium का वो बल्ब आप लोग देख रहे हैं, काफ़ी हेल्दी है ये और काफ़ी तरह के इसकी वेराइटीज़ अवेलेबल होते हैं। काफ़ी सुंदर इसका foliage होता है। जैसे ही मानसून स्टार्ट होता है बस इसके foliage खुद ब खुद नीचे से निकल कर एक्टिव हो जाते हैं और काफ़ी खूबसूरती आपके गार्डन को ऐड करती है। तो ये दो तरह के caledium मेरे गार्डन में है। एक नई वैरायटी मैंने ऐड करी है, ये वाली हाइब्रिड वाली। तो उतना हेल्दी मुझे ये बल्ब नहीं लगा। इसके कई सारे foliage डिफरेंट डिफरेंट वैरायटीज़ में अवेलेबल है। तो कौन सा ये निकल कर आएगा मुझे भी नहीं पता था, क्योंकि नर्सरी वाले को भी नहीं पता था। तो ये उतना हेल्दी बल्ब तो नहीं मिला, पर जो मिला इसको मैंने लगा दी और बहुत ही अच्छे से फिर जैसे मानसून हुआ शुरू तो इसके लीव्स एक्टिव हो गए और इसकी foliage निकल गई। काफ़ी अच्छा वेल ड्रेन्ड सॉइल में मैंने लगाई थी। मैं सॉइल भी आगे बताऊंगी आप सभी को, तो वीडियो फुल देखिएगा। इस तरह से देखिए इसके foliage निकल कर आए। नेक्स्ट दोस्तों, ये स्पाइडर लिली की अलग वैरायटी है, इसे लाइकोरिस लिली कहा जाता है। ये red, pink and yellow colour में अवेलेबल होता है। तो कौन सा कलर निकलेगा ये मुझे भी नहीं पता है। तो ये इसके बल्ब फिफ्टी रुपीज़ में नर्सरी में मुझे मिली थी, तो मैंने इसे बहुत ही अच्छी वेल ड्रेन सॉइल में लगाई है। इसकी एक और वैरायटी होती है जिसे नरेन लिली कहते हैं, तो इसको मैंने बहुत ही अच्छी वेल ड्रेन भुरभुरी सॉइल में लगा दी है। तो जैसे ही इसका फेवरेबल सीज़न आएगा तो वो ग्रो हो जाएगा। हालांकि मैंने लगाई है अभी तक इसके बल्ब तो सही हैं, पर इसमें अभी पत्तियां निकल कर नहीं आई हैं। तो जैसे ही फेवरेबल मानसून आता है, समय आता है, तो वो निकल जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों, इसी की ही एक अलग वैरायटी जिसे नरेन लिली कहा जाता है।
नरेन लिली और लाइकोरिस लिली के बल्ब लगभग सेम ही हैं, बस थोड़ी सी इसकी स्पेसिस अलग होती है, फ्लावर भी लगभग सेम ही होता है। तो ये देखिए दोनों के बल्ब मैं कंपेयर कर कर दिखा रही हूँ। नरेन लिली के बल्ब थोड़े छोटे हैं और लाइकोरिस के थोड़े बड़े हैं। और इस तरह से देखिए इसके बल्ब है नरेन लिली के, तो मैं इसको भी लगा देती हूँ। बहुत ही अच्छी वेल ड्रेन पॉटिंग मीडिया में एक रिच सॉइल में लगाना है ताकि इसकी ग्रोथ उचित समय पर बहुत ही अच्छे से हो जाए। क्राउन पार्ट को मिट्टी के नीचे नहीं देना है, किसी भी बल्ब वाले प्लांट के क्राउन पार्ट को ऊपर रखना है। तो देखिए जैसे ही मानसून शुरू हुआ ये बहुत ही अच्छे से ग्रो हो गया है और ये लेट समर से लेकर पूरे मानसून सीजन यानी अक्टूबर नवंबर तक ये ब्लूम करते रहते हैं, काफ़ी खूबसूरत होता है। नेक्स्ट दोस्तों ये सरप्राइज़ लिली या कामफेरिया का आप बल्ब देख रहे हैं, तो ये उसका रूट है और बीच वाला जो पार्ट आप देख रहे हैं वो वहीं से स्प्राउटिंग होगी। इसकी फोलिएज भी बहुत ही सुंदर होता है, इसे पिकॉक लिली भी कहते हैं क्योंकि इसकी फोलिएज में उस तरह के पैटर्न बने हुए होते हैं। तो ये देखिए इसके साइड साइड में इसके रूट निकले हुए हैं, इसे ट्यूबर भी कह सकते हैं आप लोग। तो लेकिन फ्लावरिंग बीच वाले बल्ब से ही होगी। तो कई सारे ये मल्टीप्लाई हो रहे हैं, काफ़ी खूबसूरत इसके फूल और फोलिएज दोनों होते हैं। हालांकि फूल फोलिएज के मुकाबले फूल काफ़ी छोटे-छोटे होते हैं और दो तरह के इसमें ब्लूमिंग देखने को मिलती है। समर में एक इसकी ब्लूमिंग अलग होती है और मानसून में इसकी ब्लूमिंग अलग होती है। काफ़ी डिफरेंट तरह के ये एक बल्ब वाले फ्लावरिंग प्लांट है। एक ही प्लांट में दो तरह के फ्लावरिंग देखने को मिलता है, समर टाइम अलग और मानसून टाइम अलग। तो इस तरह से मैंने इसे लगा दी है और इसकी ग्रोथ भी निकल गई है काफ़ी अच्छे से। तो इसे वेल ड्रेन सॉइल में लगाइएगा, पानी ज़्यादा मत दीजिएगा। देखिए इस तरह से इसकी फोलेज निकल कर आई है। तो इसको जैसी धूप मिलेगी उस तरह से इसके फोलेज के कलर होते हैं, नीचे तरफ इसकी पर्पल हो जाती है। फूल इसका फूलों से ज़्यादा इसके फोलिएज सुंदर होते हैं। तो कुछ दिनों के बाद इसके फोलिएज में पैटर्न आ जाएंगे। नेक्स्ट दोस्तों ये रजनीगंधा का आप देख रहे हैं, काफ़ी खूबसूरत मानसून में भर भर कर लेट समर से लेकर पूरे मानसून तक इसमें ब्लूमिंग देखने को मिलती है। तो इसके बल्ब इस तरह से होते हैं, तो मिच्योर बल्ब में ही फ्लावरिंग होती है। तो जब भी आप नर्सरी से ले एक बड़ी साइज़ के बल्ब ले। नेक्स्ट दोस्तों ये कैना लिली आप लोग देख रहे हैं, इसके कई सारे कलर्स अवेलेबल होते हैं, मल्टी पेटल सिंगल पेटल, लेकिन ये काफ़ी खूबसूरत होता है। और इसकी एक खासियत है कि इसे पूजा में भी हम लोग उपयोग में लाते हैं। तो ये हर घर में आपको देखने को ज़रूर मिलेगा। काफ़ी कॉमन लिली है कैना लिली, बहुत ही अच्छा से ये ग्रो होता है, थोड़ा मॉइस्चर लविंग प्लांट होता है ये। तो इसके एक राइजोम भी आप नर्सरी से या किसी फ्रेंड के यहाँ से लाएंगे तो ढेरों इस तरह से मल्टीप्लाई हो जाएंगे, एक के साथ एक ये लगे हुए होते हैं, इसके राइजोम इस तरह से होते हैं। नेक्स्ट दोस्तों अब चलिए मैं आपको सॉइल बता देती हूँ। तो गार्डन सॉइल लेना है one part, one part river sand, one part compost लेना है, साथ ही वन स्पून नीम खली, वन स्पून बोन मील और नीम खली सीवीड ग्रैन्यूल्स एक साथ लेकर काफ़ी अच्छी वेल ड्रेन सॉइल हमें इसे बनानी है।
और पॉट में ड्रेनेज होल होना काफ़ी ज़रूरी क्योंकि बल्ब वाले प्लांट में मॉइस्चर रुकना नहीं चाहिए, वरना बल्ब गल कर भीतर भीतर ख़राब हो जाएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। नेक्स्ट दोस्तों, ये ग्लोरिसा लिली का बल्ब है, इसे अग्निशिखा भी कहते हैं। एक मेडिसिनल प्लांट के रूप में इसे जाना जाता है, लेकिन हम लोग इसकी जब किसी डॉक्टरी परामर्श के अनुसार ही हमें इसे इनटेक करना चाहिए। तो इसके ये एक तरह का रूट होता है, ये ना राइजोम है ना ट्यूब है, ये ग्लोरिसा लिली का रूट होता है। तो इस तरह से काफ़ी खूबसूरत खूबसूरत कलर में ये अवेलेबल होता है दोस्तों। तो इस तरह से इसके फूल अग्नि के समान होता है, इसलिए इसे अग्नि शिखा कहा जाता है। अद्भुत होता है ये फूल का पौधा। तो इस तरह से इसके लगाने का सही तरीका इस तरह से है। देखिए ऐसे आराम से इसे लगाना है। हालांकि ये मेरा जर्मिनेट नहीं हुआ, तो मैं फिर से अगले साल लाकर इसे ज़रूर ट्राई करूँगी।
कई बार सब कुछ सही रहने के बाद टेम्परेचर फेवरेबल नहीं होता है या बल्ब हेल्दी नहीं होता है तो भी ग्रो नहीं होता है। नेक्स्ट दोस्तों, ये जिंजर लिली इसे कहा जाता है, ये हल्दी के फैमिली को बिलोंग करता है, लेकिन इसके जो शेप के कारण इसे जिंजर लिली कहा जाता है, आ, क्योंकि ये अदरक के जैसा देखने में लगता है। इसके छोटे छोटे पीसेस करके भी लगाने से ये लग जाता है। काफ़ी अच्छा ये फ्लावरिंग प्लांट होता है। इसके फूलों से बहुत ही भीनी भीनी सी खुशबू आती है दोस्तों। तो बहुत ही तरह तरह के कलर्स में और स्पेसीज में ये अवेलेबल होता है। इसके डिफरेंट डिफरेंट कलर्स और सेट्स अवेलेबल हैं। एक बार लाएंगे तो ये कभी आपके गार्डन को छोड़कर नहीं जाने वाला है। काफ़ी खूबसूरत फूल होता है। और इस तरह से देखिए सारे बल्ब को लगाने के बाद इसे वाटरिंग करना है, ओवर वाटरिंग से बचाना है ता, ताकि ओवर वाटरिंग करेंगे तो ये गल जाएगा, इसीलिए ओवर वाटरिंग नहीं करना है। तो इस तरह से आप लोगों को वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल बटन आइकन को प्रेस करिएगा। तो इसी के साथ आप लोगों से विदा लेती हूँ। बाय दोस्तों, टेक केयर, हैप्पी गार्डनिंग।